हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने निफ्टी के फाइव मिनट चार्ट में समझा था, यहाँ से जो डिक्लाइन है ये हमें करेक्टिव टाइप का लग रहा था। एक्चुअली हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये एबीसी के बाद यहाँ से वन टू थ्री फोर और फाइव इस रेंज में एक इम्पल्सिव डिक्लाइन वेव सी का हमें देखने को मिले, लेकिन ये बिहेवियर जो है करेक्टिव टाइप का लग रहा था, हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था। और ये लास्ट जो डिक्लाइन है उसका हमने रिट्रेसमेंट निकाला था 23 टू 38 परसेंट। अगर 38 परसेंट के ऊपर ट्रेड करता है तो हमने बात की थी कि फिर से ये इसके ऊपर जा सकता है, लेकिन ओवरऑल पैटर्न क्या बनेगी उसका हमें अंदाज़ा नहीं था। निफ्टी में आज बड़ा गैप अप ओपनिंग देखने को मिला और ये स्ट्रेट अवे हाई को भी ब्रेक कर दिया, लेकिन उसके बाद हमें एक शार्प डिक्लाइन भी देखने को मिला। सब डिस्कस करेंगे, अभी के लिए हम देखते हैं निफ्टी का two hour chart. Two hour chart में देखें तो यहाँ से जो वेव थ्री शुरू हुआ है उसके अंदर ये वन टू और ये थ्री प्रोग्रेस में है, राइट। अगर ये वाकई में जो हम मान रहे हैं ऐसा यहाँ से वन टू और थ्री है तो ये इस रेंज में से शार्प बाउंस फिर से कंटिन्यू करना चाहिए। वही वेव थ्री की पर्सनालिटी है। एक बार इस रेंज में आने के बाद बाउंस तो किया है, लेकिन वो बाउंस जो है काफ़ी जिगजैग टाइप का था, राइट। इसीलिए हम एक रिट्रेसमेंट यहाँ पे वेव सी का एक्सपेक्ट कर रहे थे, उसके बाद शार्प बाउंस, लेकिन यहाँ पे एक बाउंस होने के बाद अब डिक्लाइन आया है। तो अभी के लिए अगर हम देखें तो यहाँ से जो हमने रिट्रेसमेंट निकाला था वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया है। अभी हमने यहाँ से निकाला है 19,350 से लेके 19,215, ये अभी निफ्टी के लिए इमीडिएट सपोर्ट रेंज है और 19,215 जो है ये डाउन साइड ब्रेक इवन पॉइंट है। अगर वाकई में यहाँ से वेव थ्री प्रोग्रेस में है तो ये 19,215 के नीचे नहीं जाना चाहिए, और अगर जाता है तो फिर हमें इस रेंज में एक और डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। अभी के लिए हम क्या करेंगे, ये पूरा जो टॉप का पैटर्न है ये वाला, उसको हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देख के समझने की कोशिश करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी पहले ये जो डिक्लाइन था उसको हम ए और वन मान रहे थे और इसको मान रहे थे बी और टू, इसलिए हम यहाँ से एक इम्पल्सिव डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे थे वेव सी का, लेकिन यहाँ पे डिक्लाइन भी करेक्टिव लग रहा था और उसी के चलते यहाँ से एक शार्प बाउंस हमें देखने को मिला जिसने हाई को भी ब्रेक कर दिया, राइट। अब यहाँ से जो बाउंस था ये हमने टेलीग्राम चैनल पे शेयर किया था, जब ये इम्पल्सिव जो है 61% को ब्रेक कर चुका था तभी हमने यहाँ पे डिस्कस किया था कि अभी हमें एक रिट्रेसमेंट एटलीस्ट 38% का, इस पूरे बाउंस का 38% का रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन ये कंटिन्यूअस डिक्लाइन यहाँ पे 61% तक आया, वहाँ से एक शार्प बाउंस दिया, लेकिन फिर से जो है सेलिंग जो है कंटिन्यू रहा। अब इस पूरी पैटर्न को ध्यान से समझिए। अगर निफ्टी पॉजिटिव है, मान लीजिए हमारे माइंड में रखते हैं कि निफ्टी को ऊपर जाना है, राइट, तो ये यहाँ से ऊपर जा सकता है प्रेजेंट लेवल से, या फिर इस रेंज में से ये ऊपर जा सकता है। इसके नीचे ज़्यादा देर तक ट्रेड नहीं करना चाहिए अगर Nifty पॉजिटिव है। और उस केस में हम काउंटिंग इस तरीके से गिनेंगे, ये ए बी और ये शार्प डिक्लाइन जो है वेव सी, और यहाँ से फिर से शार्प बाउंस आना चाहिए। पर्सनालिटी कैसी होनी चाहिए इस रेंज में आने के बाद इसका अगर हम रिट्रेसमेंट निकाले, जो भी स्विंग लो बनाएगा उसका रिट्रेसमेंट निकाले तो 23 और 38 परसेंट की रेंज को ये शार्पली ब्रेक कर देना चाहिए। उसके बाद भले यहाँ पे थोड़ा सा इसके ऊपर टाइम पास करे, लेकिन 38 परसेंट को ये शार्पली ब्रेक कर देना चाहिए, राइट। तभी हम उसको पॉजिटिव मानेंगे। अगर यहाँ पे आने के बाद ये इस पूरे डिक्लाइन के 23 टू 61 परसेंट की रेंज में अगर टाइम पास करता है, शार्प बाउंस नहीं देता है, तो भी डिक्लाइन की पॉसिबिलिटी बनती है, राइट। तो इस बिहेवियर को हम ध्यान में रखेंगे आने वाले टाइम में एक बड़े ट्रेड लेने के लिए। तो नीचे की तरफ यहाँ पे ये रेंज इंपॉर्टेंट है। अब हम इस डिक्लाइन पे फोकस करेंगे और भी इमीडिएट मूव के लिए। ये जो है Nifty का थ्री मिनट चार्ट है, इसको अगर हम काउंटिंग वाइज देखें तो यहाँ पे वन टू ये थ्री और ये फोर जो है 23 टू 38 परसेंट की रेंज में आया है, राइट। अगर यहाँ पे अभी भी फोर कंप्लीट हुआ है तो फिफ्थ का अगर हम प्रोजेक्शन निकाले तो 19,376 से लेके 19,333 आ रहा है, राइट। ओवरऑल सी और थ्री का 100 परसेंट लेवल आ रहा है 19,347। तो पॉसिबल है कि हमें इस रेंज में एक डिक्लाइन देखने को मिले अगर यहाँ पे फोर कंप्लीट हुआ है तो। ये जो रिट्रेसमेंट है हमने इस पूरे डिक्लाइन का निकाला है। अब इस रेंज में जब नया लो बनेगा तो ये रिट्रेसमेंट उस नए लो से निकालेंगे, हाई से लेके लो तक का, और उस रेंज में ये किस तरीके से बिहेव करता है उस पर डिपेंड करेगा कि आने वाले टाइम में Nifty ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, राइट। उस पैटर्न को हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये किस तरीके से इस रेंज में बिहेव करेगा, राइट। पहले तो हम इस रेंज में एक्सपेक्ट कर रहे हैं एक डिक्लाइन और उसके बाद किस तरीके से मूव होता है उस पर हमारा फोकस होना चाहिए। बैंक Nifty में आज के वीडियो में कवर नहीं करने वाला हूं, क्योंकि अगर दोनों का एनालिसिस हम समझने की कोशिश करेंगे तो दोनों में से हम चूक जाएंगे ट्रेड लेने से, एक बड़ा ट्रेड लेने से, क्योंकि Nifty में हमने ओवरऑल सिनारियो समझ लिया है, राइट। जैसा बैंक Nifty में हमने 15 मिनट चार्ट में पिछले वीडियो में क्या समझा था कि ये 38 परसेंट के नीचे ब्रेक कर चुका है, तो अगर ये बाउंस करता भी है तो हमें उतना कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। हमने क्या किया था कि इसके ऊपर ट्रेड करता है तो ही हम इसको पॉजिटिव मान सकते हैं। इस रेंज में अगर बाउंस करता भी है तो भी पॉसिबल है कि वापस ये डिक्लाइन कर दे, और आज हमें वही देखने को मिला। Nifty में इस 15 मिनट चार्ट को मैं दोबारा एक्सप्लेन करूंगा, ध्यान से समझ लेना करेक्शन किस तरीके के होते हैं।
अगर वाकई में ये करेक्शन है, एक इरेगुलर करेक्शन, यहाँ पे ए, ये कॉम्प्लेक्स करेक्शन बी, और अगर ये सी है तो इस रेंज में ये करेक्शन कंप्लीट होना चाहिए। और करेक्शन कंप्लीट होने के बाद ओवरऑल तो हम वेव थ्री में है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ से डिक्लाइन जो है शार्प आना चाहिए। मतलब कि इस डिक्लाइन का 23 टू 38 परसेंट जो भी होगा उसके ऊपर ये शार्पली ब्रेक कर देना चाहिए, क्योंकि इस करेक्शन ने बहुत ही बड़ा टाइम ऑलरेडी ले लिया है। तो अगर इस रेंज में से शार्प बाउंस आता है तो ही पॉजिटिव है। अगर मान लीजिए कि यहाँ से डिक्लाइन होने के बाद ये इस पूरी डिक्लाइन के 23 टू 61 परसेंट की रेंज में ये रिट्रेसमेंट बार बार देता है, तो समझ लीजिए कि यहाँ पे एक टॉप बना है और ये इम्पल्सिव के बाद करेक्टिव फॉर्म हो रहा है और उसके बाद डिक्लाइन जो है वो कंटिन्यू होगा। तो इसी बिहेवियर पे यहाँ पे लो बनाने के बाद, इस रेंज में लो बनाने के बाद के बिहेवियर से हमें पता चलेगा कि इसको ऊपर जाना है या फिर नीचे जाना है, राइट। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो Subscribe करना मत भूलिए। और अगर आपको Elliott wave course plus Telegram channel का मंथली सब्सक्रिप्शन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।